हेलो दोस्तों, मैं वसीम पठान, आप सभी का दोस्त, हमारे इस YouTube channel solution point पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो वीडियो है, ख़ास तौर से मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा अगर से जो इंटरेस्टेड लोग लोग होंगे, जो कंप्लेंट्स वगैरह कर रहे हैं राशन दुकान के विरोध में, अपने अधिकार के लिए जो लोग लड़ रहे हैं, ऐसे लोगों के लिए आज का वीडियो बहुत ख़ास होने वाला है। दोस्तों देखिए, हम जब भी राशन दुकान के ख़िलाफ़ अपने अधिकार, अपने खुद के हक़ के लिए जब हम लड़ते हैं, तो हम किसी दुकान के ख़िलाफ़ ऑनलाइन या ऑफलाइन किसी भी तरह की अगर हम कंप्लेंट करते हैं तो उसके ऊपर गवर्नमेंट की तरफ से एक्शन होता है, राशन डिपार्टमेंट की तरफ से दुकान के ऊपर एक्शन होता है और उससे सवाल किया जाता है, उसके ऊपर क्वेश्चन मार्क लगा जाता है, क्या फ़लाँ व्यक्ति को राशन कम मिला या फिर जिस तरह की भी हमारी तकरार होती है, जो हमारा विषय होता है, उसका तकरार का निवारण उनको करके देना होता है, क्योंकि वो ऑन रिकॉर्ड होता है। और ख़ास तौर से ऑफ ऑनलाइन कंप्लेंट जो होती है वो ऑन रिकॉर्ड होती है, उसका निवारण उनको के लिए करना ही होता है। तो ऐसे समय में अप्लीकेनर जो है वो थोड़ा सा अपना दिमाग लगाना चाहिए और अपने माइंड को सेटअप रख के और पूरी तरह से सतर्क होके काम करना चाहिए, क्योंकि दुकानदार बहुत शातिर होते हैं। वो जब अप्लीकेनर जब कंप्लेंट करता है तो उसके पास में आते हैं और बोलते हैं कि अभी तो आपका जो मैंने कम दिया था, जो भी राशन आपको चावल गेहूं वगैरह जो कम दिया था वो मैंने आपको पूरा कर दिया है, अब आप फ़िलहाल इस कंप्लेंट को वापस ले लो। इसी तरह का हर दुकानदार पूरे महाराष्ट्र नहीं पूरे इंडिया में इस तरह का मामला चलता है। तो देखिए, आपके सामने एक कमेंट आया हुआ है मेरे कमेंट बॉक्स में और मैं इसको पढ़कर सुना रहा हूँ। इसमें ये लिखा है कि सर, मैंने Ration dukandar के ख़िलाफ़ एक कंप्लेंट किया था और अब दुकानदार मुझे बोल रहे हैं कि मैंने आपका मसला हल कर दिया है, फ़िलहाल आप इस Form पर sign कर दीजिए और ये कंप्लेंट वापस ले लीजिए। तो उसने इस मेरे सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा कि सर आप मेरे से इस तरह का एक Form लाया है, मुझे बोल रहा है कि sign कर दो, मैं कंफ्यूज हूँ, मैं उसमें sign करूँ या नहीं करूँ। उसने मुझे एक पेन से लिखा हुआ Form दिया है, आपका व्हाट्सअप नंबर दो। मैंने उस सब्सक्राइबर को, मेरे उस व्यूअर को अपना व्हाट्सअप नंबर दिया, उसने वो Form मुझे व्हाट्सअप किया है। इस Form में मराठी में लिखा हुआ था, क्या माझी केलेली तक्रार चुकीच होती आणि मी माझी तक्रार जो है मागे घेतोय, ऐसा इसमें लिखा था। तो दोस्तों, ये दुकानदार उस अप्लीकेनर को फंसाने की कोशिश कर रहा था, क्या किसी तरह से ये इस Form पर sign कर देगा। तो इसमें ये लिखा हुआ था कि मेरी तकरार, मेरी जो कंप्लेंट है वो गलत थी और मैंने गलती से कंप्लेंट किया था और मैं गलत हूँ, इसलिए मैं अपनी तकरार यानी कि अपनी कंप्लेंट को वापस ले रहा हूँ, ऐसा ये लिखा हुआ था। वो अप्लीकेनर शातिर था, यानी कि जिसने कंप्लेंट किया वो शातिर था, उसने sign नहीं किया, वो मुझसे कांटेक्ट में आया इस यूट्यूब चैनल द्वारा। तो खैर, ऐसा मैं ये नहीं बोलूँगा कि हर कोई इस तरह से कांटेक्ट में आ सकता है, लेकिन आप लोग जब कंप्लेंट करोगे इस तरह का मामला तो आपके सामने आ सकते हैं, तो आपने सतर्क रहना है और वहाँ पर किसी भी Ration dukandar ने जो Form दिया उस पर sign नहीं करनी है।
हमने कंप्लेंट की थी, हमने राइटिंग में लिख कर दिया था कि मुझे इस दुकान से ये तकलीफ़ है। जब हमारी उस तकलीफ़ को दूर कर दिया जाएगा तो हम खुद लिख कर देंगे क्या ये ये मेरी तकलीफ़ दूर कर दी गई है और मुझे अब इससे कोई तकलीफ़ नहीं है। तो इस तरह का हम ही लिख कर देंगे। तो वो किस तरह से लिखना है आज हम इसी विषय में चर्चा करेंगे और इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो के मैं आपको वो एप्लीकेशन किस तरह से लिखा जाता है, Complain clear hone ke baad में हमको एक एप्लीकेशन लिख के देना होता है, वो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, देर नहीं करते हुए स्क्रीन पर चलते हैं और उस फॉर्मेट को देखते हैं। चलिए दोस्तों। दोस्तों हम स्क्रीन पर आ चुके हैं और यहाँ पर देखिए Form मैंने खुद बनाया, आप इससे अच्छा बना सकते हो। आप यहाँ पे देखिए Form मैंने बनाया है, नाम, एड्रेस, Ration card नंबर या SRC number लिख लेना है। इस Form, इस जगह पे राशन दुकान नंबर लिखना है, इस जगह अपना मोबाइल नंबर लिखना है। ये हमारी बेसिक इन्फॉर्मेशन थी, हमको ये फिल कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों हम स्क्रॉल करेंगे तो हम नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए दो अधिकारी है। अगर हम ग्रामीण विभाग से है तो सीधा तहसीलदार को हम ये लेटर दे रहे हैं और शहरी विभाग से है तो सीधा वाटप अधिकारी को, तो जिसको भी हम दे रहे हैं उस पर टिक मार्क कर देना है। फिर उसके बाद में स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे, यहाँ पे फिर से नाम लिखना है और एड्रेस लिखना है। यहाँ पर आकर हम कंप्लीट हो जाते हैं। इसके बाद में दोस्तों और नीचे आएंगे हम तो यहाँ पर हमको लिखना है अपना Complain नंबर। नीचे की तरफ जहाँ पे तकरार नंबर लिखा हुआ है बॉक्स में, जब आप लोग नीचे आएंगे तो आपको वहाँ पे अपना तकरार नंबर लिख लेना है। और तकरार नंबर लिखना है कौन सा, जो ऑनलाइन जब हमने कंप्लेंट की है तो हमको एक अप्लीके हमारा नंबर मिलता है कुछ अक्षरों का, वो वहाँ से मिल जाता है। मैं स्क्रीन पे दिखाता हूँ, देखिए ये, तो ये तकरार नंबर यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद में हमारी तकरार कौन से विषय में थी, सबसे देखिए ऊपर ये है कि ये इस विषय में थी कि मुझे राशन कम दे रहा है तो इसको टिक कर देना है, है ना। अगर से हमारी तकरार SRC number नहीं दे रहा है तो यहाँ पे देखिए मैंने अलग अलग टॉपिक्स लिए, इसको टिक कर देना है। इसी तरह से आप दोस्तों नीचे चलते चले आओगे तो मैंने फॉर्मेट बनाया है, कोशिश किया है बहुत अच्छा बनाने की, हो सकता है आप इससे बेहतर अपना खुद का भी बना सकते हो। लेकिन दोस्तों मैंने सिर्फ सिखाने की कोशिश की है कि किस तरह से हमको यहाँ पर लेना होता है और किस तरह से हमने कंप्लेंट की है तो हम खुद ही उसको राइटिंग में देंगे। तो दुकानदार के दिए हुए किसी Form पे sign na kare, वो आपको फंसा सकते हैं। हम खुद अपना एप्लीकेशन देंगे। तो ये दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हो, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है।